उपमंडल चौपाल की अंतरगत हुंदल पंचात में अगनी कांट की गहटना सामने आई मिली जानकारी के मुताबिक खलनाटो गाउं के रहने वाले बालक राम के मकाउन में अच्छानक आग लगई हलाकि आग के कारणों का पता नहीं चल पाया है लेकिन शौर्ट सर्किट इसका कारण समझा जा रहा है दुखत यह है कि घर के सदस से इसमें कुछ भी नहीं बचा पाये है पल भर में ही गरीब परिवार का आशियान जल कर राख हो गया है आलम ये है कि बदन पर पहने कपड़ों के अलावा ये परिवार कुछ भी नहीं बचा पाया कहा जा रहा है कि घर के चार सदस से हाली में दिहारी मजदूरी करके करीब साथ हजार की नगदी लेकर आये थे जो कि इस अगनी कांट की भेट चड़ गई है आग की लपेटे देख स्तानी लोग भी मौके पर पहुँचे लेकिन आग पर काबू नहीं पाया जा सका जब इसकी सूचना पंचायत परधान सरीता ठाकुर को भी दी गई उन्होंने मौके पर पहुँच कर स्तिती का जायजा लिया उन्होंने बताया कि पीडित परिवार को परशाशन की तरफ से 10,000 रुपे की फोरी राहत राशी परधान की जाएगी अकवतादे कि अगनिकान की इस घटना से बेघर हुए परिवार बेहद ही गरीब तबके से संबंद रहता है और दिहाडी मजूरी करके ही अपने जीवन का यापन करता है ऐसे में इस घटना से उनके उपर मुसीबत का पहा तूट गया है